डिप्टी सीएम सचिन पायलट ने बताया कि Rajasthan में मनरेगा के तहत श्रमिक नियोजन पैंतीस दशमलव पाँच नौ लाख हो गया है, जो पिछले 10 सालों में सर्वाधिक श्रमिक नियोजन है। पायलट ने कहा कि कोरोना महामारी के कारण वर्तमान परिस्थितियों में ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार उपलब्ध करवाकर आर्थिक संबल प्रदान करने में मनरेगा योजना मददगार साबित हुई है। उन्होंने बताया कि जनवरी 2019 में 100 दिवसीय कार्य योजना बनाकर प्रत्येक ग्राम पंचायत में चारागाह विकास, मॉडल तालाब विकास और खेल मैदान विकास के एक एक कार्य स्वीकृत करने की योजना चलाई गई थी। इसको एक कदम आगे बढ़ाते हुए वर्तमान में एक ग्राम चार काम अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत उक्त कार्य प्रदेश के प्रत्येक राजस्व गांव में प्राथमिकता के आधार पर करवाए जा रहे हैं।